ये है iPhone 13 जो कि लॉन्च हुआ था सितंबर 2021 में और फिलहाल चल रहा है मार्च 2024, यानी कि फोन को लगभग ढाई साल के आसपास हो चुके हैं। वैसे तो इस फोन के ऊपर हम बहुत सारी वीडियोस बना चुके हैं, लेकिन आज के इस 2024 के हिसाब से इसके प्रोज एंड कॉन्स देखेंगे और देखेंगे कि क्या ये फोन स्टिल 2024 में वर्थ करता है या फिर नहीं। तो बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। पहले हम बात करते हैं इसके प्रोज की कि इसको परचेज करते हो तो क्या आपको एडवांटेजेस मिलेंगे इस फोन के अंदर। हमारा सबसे पहला एडवांटेज है इसका डिजाइन। ये जो डिजाइन लैंग्वेज ऑफर कर रहा है ये एग्जैक्ट डिजाइन लैंग्वेज आपको अभी के iPhone 15 में भी मिलती है और भाई ये डिजाइन के मामले में एकदम जुड़वा भाई हो जाते हैं। एकदम स्मूथ फ्लैट एजेस के साथ इसका डिजाइन मिलता है, राउंडेड कॉर्नर्स के साथ पकड़ने में काफी कंफर्टेबल फील भी होता है। हाउएवर अगर आप इसको बिना कवर के यूज करते हो तो यहाँ पे जो पीछे ये ग्लॉसी ग्लास है इसका, ये थोड़ा सा आपको डिस्टर्ब कर सकता है गर्मियों के वक्त में, क्योंकि यहाँ पे फिंगरप्रिंट बहुत ज्यादा लगती है एंड गर्मी के टाइम पे थोड़ा सा चिपचिप सा करने लगता है। हालांकि मोस्ट ऑफ the peoples इसको कवर के साथ यूज करेंगे तो वो ऐसा कोई बड़ा इशू नहीं है। अब अगर इसके दूसरे एडवांटेज की बात करूं तो वो है स्ट्रॉन्ग बिल्ड क्वालिटी। यहाँ पे ऑफर करता है Corning made glass with ceramic shield का प्रोटेक्शन, जो कि इस फोन को काफी ज्यादा ड्यूरेबल बना देता है। एंड ऑल्सो ये 7000 सीरीज का एल्यूमिनियम फ्रेम भी काफी सही है, बस कई बार इनमें लॉन्ग टर्म में हल्के फुल्के स्पॉट्स आ जाते हैं और ऐसा कोई भी दिक्कत नहीं करता है। अब इसके थर्ड एडवांटेज की बात करूं तो भाई ये जब लॉन्च हुआ था तब डेफिनेटली एक एडवांटेज था, लेकिन आज की डेट में इसको हम एडवांटेज तो नहीं बोल सकते। आईफोन 12 के कंपैरिजन में यहाँ पे आपको ये जो नॉच मिल रही है इसका साइज थोड़ा सा छोटा मिलता है। आईफोन 12 में थोड़ी सी बड़ी नॉच मिलती थी, इसको 13 के अंदर छोटा कर दिया गया था। लेकिन अगर आज की सीरीज की बात करूं तो भाई इस नॉच को कंप्लीटली हटा दिया गया है, डायनामिक आइलैंड आ चुका है इसकी जगह पे। तो भाई फिर भी नॉच से डायनामिक आइलैंड में आपको कोई इतना बड़ा फर्क नहीं फील होगा। लिटरली मैंने अपनी मम्मी का iPhone 14 रिप्लेस करके iPhone 15 दे दिया और उनको पता भी नहीं चला, दिखने में एकदम सेम से लगते हैं ना। अब इसका चौथा एडवांटेज है इसके अमेजिंग कैमरास। 12 मेगापिक्सल के दो लेंसेज मिलते हैं, 4K 60 FPS पे HDR record कर सकते हैं एंड इसमें आपको 1080p cinematic mode record करने का भी ऑप्शन मिल जाता है, जो कि एक काफी अच्छा एडवांटेज हो जाता है। और इसके फ्रंट कैमरा से भी आप 4K 60 FPS पे रिकॉर्ड कर सकते हो। फोटोग्राफी के लिए भी कैमरा काफी सही है, अल्ट्रा वाइड एंगल LENS से भाई इस फोटोग्राफी में आप चार चांद लगा सकते हो। ऑल्सो व्लॉगिंग के लिए भी ये परफेक्ट फोन हो जाता है। अब नेक्स्ट इसके एडवांटेज की बात करूं तो वो है इसका चिपसेट। इसमें आपको मिलता है एप्पल का A15 bionic chip, जो कि डे टू डे टास्क के लिए काफी अमेजिंग है। इनफैक्ट इसमें आप काफी अच्छे लेवल की गेमिंग भी कर सकते हो। ये फोन पावर के मामले में आपको कहीं से भी डिसअपॉइंट नहीं करने वाला है। बात करूं उसके Display की तो काफी क्रिस्पी Display है, 6.1 इंचेस का, 1170 बाई 2532 के पिक्सल्स मिल जाते हैं, जिसकी पिक्सल डेंसिटी 460 PPI है। एंड यस, ये एक OLED Display है जिसमें आपको कलर्स वगैरह काफी अमेजिंग मिलने वाले हैं। ऑल्सो यहाँ पे आपको डॉल्बी विजन का सपोर्ट भी मिल जाता है। एंड इसकी ब्राइटनेस की बात करूं तो ये 800 निट्स की नॉर्मल एंड 1200 निट्स की पीक ब्राइटनेस प्रोवाइड करता है, जो कि आज के हिसाब से देखा जाए तो थोड़ा सा कम हो जाता है, लेकिन डे टू डे लाइफ में ये आपको इतना कोई ज्यादा प्रॉब्लम नहीं करेगा। काफी अच्छा खासा ब्राइटर Display है इसका। लेकिन भाई ये तो थे इसके प्रोस। अब बात करते हैं इनके कॉन्स की और शुरुआत करते हैं इसके Display की। तो भाई यहाँ पे इसका जो सबसे बड़ा कॉन आपको मिलता है ये है इसका 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट। भाई बाकी सारी चीजें ठीक है, लेकिन जब आप इस Display को यूज करते हो एंड स्पेशली अगर आप किसी 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाले फोन के बाद ये चलाते हो और अगर आप थोड़ा सा भी टेक फील्ड में हो, यानी कि आपको थोड़ा सा भी इन सब चीजों से फर्क पड़ता है, इस रिफ्रेश रेट की वजह से ये थोड़ा लैगी फील होता है। हालांकि यहाँ पे लैग मिलता नहीं है, लेकिन ये रिफ्रेश रेट के कारण हल्का सा जिटरिंग वाला एक्सपीरियंस प्रोवाइड करता है एंड मेरे हिसाब से ये बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है। लेकिन पता नहीं क्यों एप्पल को ये चीज समझ में नहीं आती। iPhone 15, 15 प्लस में भी वो 60 हर्ट्ज यानी कि यही वाला Display प्रोवाइड कर रहा है एंड iPhone 16 में भी कोई आसार नहीं दिख रहे हैं कि वहां पे 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट प्रोवाइड करेगा एप्पल। हालांकि इसको एक बार आप यूज करके देख सकते हो, अगर आपको एनिमेशंस में कुछ प्रॉब्लम नहीं लग रही है, जो कि काफी सारे लोगों को नहीं लगती है, तब आप इसकी तरफ जा सकते हो। इसका दूसरा डिसएडवांटेज है इसकी बैटरी। अब देखो अगर आप आईफोन ही यूज करते हुए आ रहे हो और फिर ये फोन की तरफ जाते हो तो वहां पे आपको इतना कोई बड़ा डिफरेंस नहीं फील होगा, लेकिन अगर आप पहले से वन प्लस जैसे फोन्स को यूज करते हुए आ रहे हो, उस फोन के बाद अगर आप इसमें जाओगे तो भाई आपको इसकी बैटरी बैकअप का प्रॉब्लम हो सकता है। अगर आपका थोड़ा भी हैवी यूसेज है, यानी कि थोड़ी भी अगर आप गेमिंग वगैरह एक दो घंटे की गेमिंग भी अगर दिन में कर रहे हो, एक दो घंटे का कंटेंट वॉचिंग कर रहे हो, तो भाई इस फोन को आपको दिन में दो बार चार्ज करना पड़ सकता है। तो डेफिनेटली इसका जो बैटरी बैकअप है ये आपको पूरे दिन का बैटरी बैकअप नहीं देने वाला है। और अगर आप इसको एक से ज्यादा बार चार्ज करने का सोच भी रहे हो तो भाई यहाँ पे आपको फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन भी नहीं मिलता है एंड इवन इसके साथ तो आपको चार्जर भी नहीं मिलेगा। पहले दो हजार रुपए का चार्जर खरीदो और अगर आप उस चार्जर से इसको चार्ज करते भी हो तो ये तीस मिनट में पचास परसेंट के आसपास चार्ज करके दे देता है, जो कि भाई वन प्लस यूजर्स बीस पच्चीस मिनट में अपने फोन को फुल चार्ज कर लेते हैं। तो अगर आप किसी ऐसे फोन से आ रहे हो तो यहाँ पे आपको चार्जिंग और इसकी बैटरी की प्रॉब्लम जरूर से होने वाली है, because इसमें आपको बैटरी भी three thousand two hundred forty M A H की मिलती है। ऑल्सो यहाँ पे आपको कोई रिवर्स वायर या फिर वायरलेस चार्जिंग नहीं मिलने वाली है। हाँ, बाकी मैगसेफ चार्जिंग से चार्ज कर सकते हो, लेकिन वो मैं रिकमेंड नहीं करता, वो काफी स्लो भी है एंड फोन को हीट भी कर देती है। हाँ, मैगसेफ एक्सेसरीज को जरूर से यूज कर सकते हो इसमें। अब इसका तीसरा डिसएडवांटेज है इसका ओएस एक्सपीरियंस। अगर देखो आप एंड्रॉइड से आ रहे हो, वहां पे भाई सारी चीजें करना, चाहे फाइल मैनेजर एक्सेस करना, वो काफी ईजी होता है। किसी भी कॉल के चलते कॉल रिकॉर्डिंग करना बड़ी आसानी से हो जाता है। ऐप लॉक वगैरह आप एक क्लिक में कर सकते हो। ये सारी चीजें आप आईफोन में नहीं कर सकते। ऐप लॉक वगैरह हो जाता है लेकिन उसका प्रोसेस भी काफी कॉम्प्लिकेटेड है। और टी नाइन डायलर जैसी चीजें भी नहीं मिलती हैं इसके अंदर, जो कि एंड्रॉइड से आने वाले यूजर्स का थोड़ा सा एक्सपीरियंस यहाँ पे उनको लिमिटेशन सी फील होने लगती है जब वो इस फोन के अंदर आते हैं। हालांकि ये प्रॉब्लम सिर्फ इस आईफोन के साथ नहीं है, कोई भी आईफोन परचेस करते हो आप, इन सारे ही आईफोन्स के साथ ये प्रॉब्लम होती है, इसलिए ये यहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ। इसके अलावा फोन में आपको कोई भी फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं मिलता है, आपको यहाँ पे ये फेस आईडी के सेंसर मिलते हैं। हालांकि ये काफी ज्यादा सेफर है, एक्यूरेट है, लेकिन फिर भी कई लोगों को फिंगरप्रिंट की आदत होती है एंड यहाँ पे वो अवेलेबल नहीं है, तो आपको अपना फोन अनलॉक करने के लिए फेस एकदम सामने लाना ही पड़ेगा, तो ये कुछ लोगों को इनकन्वीनियंट लगता है। अब देखो इस फोन का सबसे आखिरी और सबसे इंपॉर्टेंट कौन बताता हूं, जो कि भाई आपका इस फोन की तरफ जाने का डिसीजन ही चेंज कर देगा। वो कौन है कि ये फोन एक एक्सपेंसिव फोन है। अब अगर अभी आप अमेजोन पे देखोगे या फिर अगर किसी भी मोबाइल स्टोर पे जाके पता करोगे ये फोन कितने का है, आपको लगे भाई ये तो अंडर फिफ्टी थाउजेंड में मिल रहा है। फिलहाल इसके प्राइस की बात करूं तो ये फोर्टी नाइन थाउजेंड के आसपास आपको अमेजोन, फ्लिपकार्ट या फिर अगर ऑफलाइन स्टोर्स में भी जाके देखते हो तो वो भी सेम प्राइस पे ही मिलेगा। एंड अच्छी बात यह कि कम से कम एक सौ अट्ठाईस वाला वेरिएंट है ये, तो इसको एक एडवांटेज बोल सकते हो आप कि हाँ 64 नहीं मिल रहा है बिकॉज आईफोन 12 तो 64 मिलता था। लेकिन वापस आते हैं प्राइसिंग पे, ये आपको मिल रहा है फोर्टी नाइन थाउजेंड रुपीज का। और एक चीज पे गौर करना, अभी चला है 2024 और हम आ चुके हैं मार्च में, इससे पहले था 2023 और उससे भी पहले था 2022। एंड ट्रस्ट मी 2022 की जो बिग बिलियन डे सेल थी वहां पे मेरे काफी सारे फ्रेंड्स ने इस फोन को 48,000 रुपीज में परचेज किया है। यानी कि आज से डेढ़ साल पहले ये फोन ऑलरेडी 48,000 रुपीज में परचेज कर चुके हैं। वो सेल्स आने के बाद वापस से प्राइसेस बढ़ चुके थे, लेकिन भाई सोचने वाली बात है कि डेढ़ साल पहले भी इस फोन को 48,000 में खरीदा गया था एंड इस फोन का आज भी प्राइस 49,000 है। भाई डेफिनेटली ये फोन फिलहाल के वक्त में काफी ज्यादा एक्सपेंसिव मिल रहा है। एंड इसमें अगर आप थोड़े से और पैसे में लाते हो, 55, 56,000 के आसपास भी अगर आप देखते हो तो आपको iPhone 14 मिल सकता है, जो कि इससे एक जनरेशन ऊपर का फोन है। एंड यहाँ पे मैं थोड़ा सा अपना ओवरव्यू देख देता हूँ कि अगर आप इस फोन की तरफ जाना भी चाहते हो, देखो सबसे पहला अगर आपको एक ऐसा फोन चाहिए है जिससे कि आप अपनी कंटेंट क्रिएशन की जर्नी स्टार्ट कर सको, बिकॉज देखो अगर आप अलग से कैमरा परचेस करते हो, फिर उसमें लैपटॉप परचेस करते हो वहां पे एडिट करने के लिए, एंड ऑब्वियसली आपको एक फोन की जरूरत तो पड़ेगी, तो ये आपको वो सारे काम निपटा सकता है। भाई बहुत ही तगड़ी लेवल की वीडियोग्राफी प्रोवाइड करता है एंड हाँ काफी अच्छी लेवल की आप इसमें एडिटिंग भी कर सकते हो। तो अगर आप इसको as a professional content creator use करना चाहते हो, डेफिनेटली ये फोन मैं रिकमेंड करूंगा, इस फोन की तरफ आप जा सकते हो। तो उस नजरिए से देखें तो ये थोड़ा सा आपका इन्वेस्टमेंट हो जाएगा। लेकिन अगर आप बिना मतलब का अपना बजट एक्सटेंड करके इस फोन की तरफ जा रहे हो, इस फोन को ईएमआई पे परचेज कर रहे हो, मेरे हिसाब से भाई इस फोन का इतनी वर्थ नहीं है। अगर आप ये पचास हजार में भी परचेज कर रहे हो, ये फोन आज की रेट में भी इतना वर्थ नहीं करता है। मैं 100% आपको रिकमेंड करूंगा, इससे काफी कम प्राइस पे आपको एंड्रॉइड फोन्स मिल जाएंगे, या फिर इसी फोन को अगर आप सेकंड हैंड भी परचेज करते हो तो वो भी आपको काफी अच्छी प्राइस पे मिल जाएगा। बाकी ये फोन अगर नया खरीदने का सोच रहे हो तो भाई मैं रिकमेंड नहीं करूंगा। अगर आप next big billion day sale तक रुक सकते हो, भाई आपको iPhone 15 इस रेंज के आसपास मिल सकता है, 48 से 50,000 के बीच में। तो भाई अगर मम्मी पापा से परमिशन मिल गई है पचास हजार रुपए एक फोन में खर्च करने की, तो मैं रिकमेंड करूंगा भाई बीस तीस हजार रुपए का फोन खरीदो, बीस तीस हजार रुपए जो है वो कहीं इन्वेस्ट कर दो, या तो अपने नए स्किल्स डेवलप करने पे, या तो किसी ऐसी जगह पे जो कि आपको अच्छा खासा रिटर्न दे। चलो भाई बहुत ज्यादा ज्ञान दे दिया मैंने। यही था आज का हमारा वीडियो, आई होप पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक जरूर करना, अपना वैल्यूएबल कमेंट जरूर से छोड़ देना, सब्सक्राइब वगैरह बेल आइकन दबा देना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।